यह वीडियो वाकांडा के sanaki pilot के दिमाग की उपज है, जिसका किसी भी व्यक्ति या घटना से कोई संबंध नहीं है। अगर किसी व्यक्ति या घटना से इसकी समानता पाई जाती है तो इसे संयोग मात्र समझा जाए।
क्या आप भी लगातार दस पंद्रह दिन railway exam की तैयारी करने के बाद इतना डिमोटिवेट हो जाते हैं कि आपकी अंतरात्मा आपसे कहने लगती है,
तुमसे ना हो पाएगा, हमें तुम्हारे लक्षण बिल्कुल ठीक नहीं लग रहे, तुमसे ना हो पाएगा।
लगातार चार साल से railway exam की तैयारी करने के बावजूद भी वैकेंसी ना आने पर क्या आपके अंदर की पाकिस्तानी आंटी भी चिल्लाने लगी है?
ये बिक गई है गवर्नमेंट, अब गवर्नमेंट में कुछ नहीं है। ये बहन के हमको पागल बना।
क्या तैयारी करते समय आपको भी अपनी टूटी हड्डी, फेफड़ों में छेद, छोटी बोल, पिछवाड़े में बवासीर होने के कारण medical exam में बाहर होने का डर लगा रहता है?
आगे बोलना।
मैं नहीं बताऊंगा।
ए बताना बताना बता भाई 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 मेरा भाई बताना भाई, प्लीज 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 बताना मेरा, बता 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 बता।
तू सुन के क्या करेगा यार, तू क्या करेगा? अच्छा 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 सुन।
तो स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel sanaki pilot में, जिसमें मैं assistant locopilot M S Rajput आज आपको alp preparation के कुछ ऐसे शानदार टिप्स बताने वाला हूं जिसे सुनकर आप सभी एक ही स्वर में कहेंगे।
सर, ये तो टट्टी है।
देखो, alp या railway की तैयारी कर रहे बच्चों द्वारा पूछे जाने वाला राष्ट्रीय सवाल एक ही होता है कि ये सारी वैकेंसी कब आएगी। देखो, तुम्हारे और alp एग्जाम के नोटिफिकेशन के बीच बस उतने ही सेकंड की दूरी रह गई है जितनी उपरोक्त दृश्य में मियां खलीफा और अफ्रीकी आक्रांताओं के बीच रह गई है। देखो, railway अपने सभी जोन में जी डी सी ई बोले तो डिपार्टमेंटल एग्जाम करवा चुका है। इसके बाद खाली रहने वाली सभी पोस्टों पर alp और टेक्नीशियन की भर्ती आनी ही आनी है। इसलिए तैयारी करने वाले सभी छात्र तैयार हो जाओ, क्योंकि railway board तुम पर नोटिफिकेशन नामक गोला किसी भी वक्त गिरा सकता है।
मुझे क्रेडिट नहीं चाहिए।
अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन ने कल मुझे फोन पर बताया कि असली तैयारी नोटिफिकेशन आने से पहले ही होती है। नोटिफिकेशन आने के बाद जहां सिलेक्ट होने वाले विद्यार्थियों का सिर्फ और सिर्फ सिलेबस का रिवीजन बाकी रहता है, जबकि फॉर्म भरकर राजस्व बढ़ाने वाली जनता का। इसलिए आलिया भट्ट पर हाथ रखकर सनी लियोनी की कसम खाओ कि नोटिफिकेशन आने से पहले पहले तुम्हारा सिलेबस भी।
खत्म, bye bye, tata, good bye, गया।
railway exam की तैयारी कर रहे बच्चों का दूसरा सबसे ज्यादा पूछे जाने वाला सवाल बुक से रिलेटेड होता है। देखो, कल शाम चार बजे आई ए एस का इंटरव्यू लेते समय विकास दिव्य कीर्ति ने मुझे समझाया कि किसी भी एग्जाम को फाइट करने के लिए किताबों को नहीं बल्कि सिलेबस को टारगेट करो। किताबें कौन सी लेनी है ये अपने आप समझ में आ जाएगा। इसलिए C B T one और C B T two में पूछे जाने वाले सभी सब्जेक्ट का सिलेबस निकालो और उसे टकले गजनी की तरह अपने पूरे कमरे में चिपका लो। यहाँ तक कि तुम्हारे बाथरूम के दरवाजे के पीछे भी railway का सिलेबस चिपका होना चाहिए, जो रोज सुबह तुम्हें प्रेशर रिलीज करते समय पूछेगा,
क्या रे भिकमंगिया,
क्या दिख रहा है? हाँ, हलवाई क्या?
इसके बावजूद भी alp और टेक्नीशियन की एग्जाम की प्रिपरेशन के लिए अगर बुक्स की बात की जाए तो मैथ और रीजनिंग के लिए किरण पब्लिकेशन, सीबीटी टू में पूछे जाने वाली आईटीआई ट्रेड या सब्जेक्ट के लिए रुक्मणी पब्लिकेशन और सीबीटी टू में भर भर के पूछे जाने वाली फिजिक्स के लिए लूसेंट एयरफोर्स की फिजिक्स वाली बुक को तो
समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना?
देखो, मेरी एक बात अपने गटर की दीवार पर परमानेंट मार्कर से लिख लो कि railway के alp और टेक्नीशियन के इस युद्ध में जीत उसी विद्यार्थी की होती है जो मैथ और रीजनिंग को फोड़ के आता है। देखो, संदीप माहेश्वरी ने कल रात नौ बजे दस के तीन पानी पूरी खाते समय मुझे एक बात बताई थी कि अपनी कमजोरी को अपनी ताकत बनाओ। देखो, अगर तुम्हें मैथ और रीजनिंग नहीं आती है तो उससे भागो मत, उसका सामना करो, ट्यूशन लो, यूट्यूब से पढ़ो या अपने छोटे भाई बहनों की किताबों से। लेकिन अगर तुम्हें रियल में नीली वर्दी से सच्ची वाली मोहब्बत है तो मैथ और रीजनिंग का सामना तो करना ही पड़ेगा। देखो, किसी भी युद्ध को जीतने के लिए तुम्हें दो बातों का पता होना चाहिए। पहला, लड़ना किससे है, इसका मतलब सिलेबस और प्रीवियस ईयर के पेपर्स, और दूसरा, लड़ना कैसे है, जिसका मतलब होता है प्रैक्टिस सेट। देखो, देश में सबसे ज्यादा railway एम्प्लॉय पैदा करने वाला स्टेट बिहार है और बिहार के लड़के अपने सिलेक्शन का क्रेडिट देते हैं।
बस सेट लगाइए,
एक सेट मारते थे हम लोग।
Practice set, practice set एक चाहिए मुझे तो सौ
practice set कि प्रैक्टिस सेट ना बहुत इंपॉर्टेंट है, देख चुके हो।
प्रैक्टिस सेट ज्यादा फॉलो
प्रैक्टिस प्रैक्टिस सेट जो भी है उसको हमेशा रेगुलर क्लियर करते रहिए।
हाँ।
प्रैक्टिस पे ध्यान दीजिएगा
जितना ज्यादा हो उसको ऑनलाइन टेस्ट मारिए।
इसलिए किसी भी ऑनलाइन कोचिंग की एक टेस्ट सीरीज खरीदो और रोज उसका एक टेस्ट दो। railway के नोटिफिकेशन आने तक भारत में ऐसी कोई टेस्ट सीरीज नहीं बचनी चाहिए जिसके सवालों का सामना तुमसे ना हुआ हो। देखो, अगर तुम्हारा eye vision six by six है और तुम्हें कलर ब्लाइंडनेस नहीं है तो तुम सब कुछ भूलकर सिर्फ और सिर्फ railway के एग्जाम की तैयारी करो। देखो, लगातार पढ़ाई करने पर हर दस पंद्रह दिन के बाद एक ऐसा मनहूस दिन जरूर आता है जब पढ़ाई में बिल्कुल मन नहीं लगता है। ऐसे समय में किताबों को बंद करो और दबा के मजे मारो। अपने आप को पूरा फ्री छोड़ दो, मूवी देखो, घूमने जाओ, जो तुम्हें मन करे वो करो, लेकिन एक दो दिन बाद फिर पढ़ने बैठ जाओ। अपनी पूरी ईमानदारी से तैयारी करने के बावजूद भी अगर तुम्हें अपने ऊपर सेल्फ डाउट आता है कि मेरा सिलेक्शन होगा या नहीं, तो sanaki pilot का चैनल देखो और ध्यान से सोचो कि जब इसके जैसे छपरी, बेरोजगार, आवारा, कामचोर, अश्लील, निठल्ले लौंडे का railway में सिलेक्शन हो सकता है तो मेरा क्यों नहीं। तो बस यार आज के लिए इतना ही। वीडियो में एक परसेंट भी कुछ अच्छा लगा हो तो
अरे चप्पल पहन ले, ओए चप्पल पहन ले, पूरी दुनिया पे कालीन मत बिछवा, चप्पल पहन ले, कई पूरी दुनिया को सुधारेंगे, तू चप्पल पहन ले। संसार को सुधारने के चक्कर में निपट जाएगा तू, तेरा।